समय के पास इतना समय नहीं कि वो आपको दोबारा समय दे सके। कैसे हो आप सब लोग, क्या हाल आप सबके? सीए की इस कर्म भूमि पे आप सबका बेहद स्वागत है आपकी साथी सीए कंचन गुप्ता मैम के साथ। तो आज हम करने जा रहे हैं CA foundation की शुरुआत। तो आज का दिन आप सबके लिए बहुत अहम होगा, क्योंकि जब भी हम शुरुआत करते हैं तो वो दिन बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग आप सबको लगता है। आपको लगता है अरे आज वो घड़ी आ गई जिस दिन मेरा इतिहास लिखना शुरू हो जाएगा। लेकिन याद रखना, जो जोश और जो जुनून आपके अंदर आज है ना, वही हमेशा रहना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि आज मैम फर्स्ट लेक्चर था तो आज तो हमें बहुत फोकस हमने कर लिया, आपने जो कहा हमने सारी बात आपकी मान ली, लेकिन मैम तीन चार क्लास जाते जाते हम पैसिव हो गए। ऐसा नहीं होना चाहिए। आज जो एनर्जी है ना, अपने आप को प्रॉमिस करो, अपने आप को वचन दो कि यही आपकी 60 टू 63 लेक्चर जितने भी हमने आपको अलॉट किए उतने तक रहने वाली है। जो हम आपको बोलेंगे वो आप करके आओगे, जो क्वेश्चंस के रिप्लाई मैं आपसे बोलूंगी वो आप कमेंट बॉक्स में दोगे, जो जो यहाँ पे डिस्कशन मैं कराऊंगी आप उसको समझोगे, जो जो मैं लिखवाऊंगी वो आप लिखोगे। एक बात और, क्लास में हमेशा टाइम से आओगे, क्योंकि हमेशा मैं शुरू में आते ही लास्ट क्लास का रिवीजन कराती हूँ। कभी ना कभी थोड़े थोड़े टाइम जाते जाते हम आपको क्यूमुलेटिव रिवीजन भी कराते हैं, सो that जो आगे अपन कर चुके हैं वो पीछे जाके अपन को याद आ जाए। ऐसा नहीं होना चाहिए आगे बढ़ पीछे भूल, आगे बढ़ पीछे भूल। तो कुछ कमिटमेंट्स हैं जो आपको अपने आप से करनी पड़ेगी क्लास वन में, आपको हमसे करनी पड़ेगी क्लास वन में। और ये कमिटमेंट करते टाइम अपने माँ बाप का फेस जरूर याद रखना, क्योंकि पूरी शिद्दत से उन्होंने आपको एक क्लास करने के लिए बिठाया हुआ है। चलिए तो स्टार्ट करेंगे CA foundation की जर्नी economics सब्जेक्ट के साथ, जो कि बहुत ही प्यारा सा एक सब्जेक्ट है, बहुत ही ब्यूटीफुल सा सब्जेक्ट है। एक बात मैं आपसे और बोलूंगी कि जब भी आप ये वाला लेक्चर करोगे तो इस लेक्चर को करने से पहले एक सब्जेक्ट इंट्रो नाम का लेक्चर मैंने आपको दिया हुआ है, <coughs> आपके बैच में ये पड़ा हुआ है सब्जेक्ट इंट्रो। इसको आपको मस्ट है बेटा करना, मस्ट मस्ट मस्ट। इस लेक्चर को किए बिना आप ये लेक्चर नंबर वन मत करना। जब आप इस लेक्चर को कर लोगे तो आपके मन में जो भी डाउट्स चल रहे हैं, जो भी शंकाएं पैदा हो रही हैं इस सब्जेक्ट से रिलेटेड, वो सारी खुद ब खुद ही पूरी हो जाएंगी। लाइक कि मतलब मैम ये इजी है कि टफ है, कितने लेक्चर्स में आप इसे कराओगे, <coughs> और मैम आप अपने बारे में बताइए, मैम सब्जेक्ट के बारे में बताइए, मैम कितने चैप्टर्स हैं, कौन से चैप्टर में कौन सी चीज़ टफ है, कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का आता है, करिकुलम कितने घंटे में खत्म हो जाएगा, नंबर ऑफ लेक्चर कितने रहेंगे, जितनी भी आपके दिमाग में बातें चलती है उन सबका समाधान सब्जेक्ट इंट्रो के अंदर हमने दे रखा है। तो अब से जो हमारी क्लास शुरू होगी इसमें बेसिकली एंड फाइनली हम जो फोकस करेंगे वो पढ़ाई पे करने वाले हैं। पढ़ाई और आपको एक बेहतर इंसान बनाने में, आपको एक सीए माइंड डेवलप करने में हमारा मेन टारगेट रहेगा, हमारा एक मेन फोकस रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना पहला लेक्चर जिसका नाम है nature and scope of business economy. आप देखो आज मैं बोल रही हूँ पहला, और अभी थोड़े दिन जाते जाते मैं आपको बोलूंगी कि बेटा आज अपनी आखिरी क्लास है और अपन सब कवर कर चुके हैं। तो आपको ये पता रहना चाहिए जो पहले लेक्चर से आखिरी लेक्चर के बीच में जो फासला है, जितना टाइम आप मुझे दे रहे हो वो टाइम आप अपने लिए एफिशिएंटली यूज करो। जितना आप साठ बासठ दिन मेरे को दोगे वो टाइम आप ये समझ लो कि टाइम आपका वेस्ट नहीं होना चाहिए। अगर मैं पढ़ा रही हूँ तो आप सिर्फ पढ़ रहे होगे उस टाइम में। प्रेम से बोलो जय माता दी। अब ध्यान दो, हमारे पास जो लेक्चर नंबर वन है इसमें हम अपना फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं जो आपके आईसीआई मॉड्यूल में भी होगा और वही मैं यहाँ पे भी उठा रही हूँ। ये एक बेसिक चैप्टर है जो आपको शहर कराएगा कि आखिरकार हमारी इकोनॉमी क्या है, हम क्या पढ़ने वाले हैं आने वाले टाइम में। इस सब्जेक्ट की बेसिक भूमिका के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। अब कुछ बेसिक क्वेश्चंस आपके माइंड में आते हैं, हर चैप्टर को कराते टाइम मैं ये बेसिक क्वेश्चंस जरूर लेती हूँ, क्योंकि देखो आप और अपन आमने सामने तो है नहीं बेटा, कैमरे पे अपन बातें कर रहे हैं। तो मेरा मानना है कि जो कैमरा है वही आप हो, सोनू, चिंकी, पूजा, भावना, जो भी हो बेटा, ये कैमरा ही है मेरे लिए। तो मैं इसी से ही बातें करूंगी। जब मैं इससे बातें कर रही हूँ तो आप समझना कि हम आपसे ही बातें कर रहे हैं। तो बेसिक क्वेश्चन सोनू और चिंकी ये सब हमसे पूछ रहे हैं कि मैम बताओ मैम, जो फर्स्ट चैप्टर आप करा रहे हो, जो फर्स्ट चैप्टर आप करा रहे हो, इस चैप्टर के अंदर कितनी यूनिट्स है? तो इस चैप्टर के अंदर बेटा दो यूनिट है। फर्स्ट यूनिट पे मैं लगाऊंगी दो लेक्चर और सेकंड यूनिट पर भी मैं लगाऊंगी दो लेक्चर। अच्छा, जब मैं आपको ये दो दो लेक्चर करा दूंगी, that means हमारे फोर लेक्चर कंप्लीट हो जाएंगे, तब हमारा चैप्टर नंबर वन पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। आप अगर स्टडी करना चाहते हो आईसीएआई मॉड्यूल की तो आप इन चार क्लासेस के बाद कर सकते हो, क्योंकि काफी बच्चों का ये भी क्वेश्चन होता है कि मैम आप जो पढ़ा रहे हो, जो आप कंटेंट दोगे, जो आप पीपीटी दोगे, क्या मैं सिर्फ यही पढ़ूं या फिर मुझे आईसीएआई मॉड्यूल की एक बार सेल्फ स्टडी करनी चाहिए? This is the basic question जो हर बच्चे के माइंड में आता है सीए की तैयारी करते टाइम, क्योंकि बेटा ये हम भी जानते हैं कि आप ये समझ लो ज्ञान की गीता है आईसीआई के मटेरियल का भंडार। अब सुनो, जो मैं आपको यहाँ पे कंटेंट दूंगी पीपीटी, ये कुछ और नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इसी मटेरियल से बनाया हुआ कंटेंट है। इसी मटेरियल को बस इजी लैंग्वेज में, पॉइंटर्स में कलरफुल करके हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। तो जब मैं अगर आपको यहाँ पे पढ़ा दूंगी, मैं कभी नहीं बोलती बच्चे को कि अब आपको ये पढ़ने की जरूरत है, मेरे कंटेंट पे मैं नहीं बोलती, लेकिन फिर भी एक सेल्फ कॉन्फिडेंस हमें जरूर लेना होता है। कहते हैं ना, खुद के जीते जीत है, खुद के हारे हार। अगर हमने अपने दिमाग को जीत लिया तो हम जीत गए।
अगर हमने यहां से चार लेक्चर में चैप्टर नंबर वन कर दिया, ट्रस्ट मी आपको 40 मिनट नहीं लगेंगे इन 10 से 12 पेजेस को पढ़ने में। ये फर्स्ट चैप्टर 10 से 12 पेजेस का ही है, आपको 40 मिनट नहीं लगेंगे। अगर आप आईसीएआई के मटेरियल को एक बार लाइन बाय लाइन पढ़ना चाहते हो तो आप 40 मिनट में 10 से 12 पेज पढ़ डालोगे। ये हमारा वादा नहीं दावा है, क्योंकि जो मैं यहाँ पढ़ा रही हूँ ना वो इसी की रिप्लिका है बेटा। अच्छा, इसको करने से कुछ हो या ना हो, लेकिन आप अपने दिमाग को जीत लोगे, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत बूस्ट हो जाएगा। और इसी चैप्टर में नहीं, हर चैप्टर में आप ये काम कर सकते हो। अब ये आपकी चॉइस है, मैं इसको मैंडेटरी नहीं कर रही हूँ, क्योंकि सब्जेक्ट तो अपने पास चार है, एक सब्जेक्ट तो है नहीं, सिर्फ इको तो नहीं है ना जिससे मोहब्बत करनी है। चार सब्जेक्ट है, चारों से इक्वल मोहब्बत करनी है, किसी से भी कम करोगे तो वही दगा दे जाएगी। <coughs> तो it's all up to you कि आप ये करना चाहते हो या नहीं, लेकिन मैं ये बोलूंगी इसे करने से आपका कॉन्फिडेंस बहुत बूस्ट होता है, तो करना चाहिए। मैम जब आप सीए कर रहे थे तो क्या आप ये करते थे? बिल्कुल करती थी, मैंने ये चीज़ की है, अपने कोचिंग मटेरियल से पढ़ा, उसके बाद हमने आईसीआई के मटेरियल को एक बार जरूर सेल्फ स्टडी किया। अब मेरी बात दूसरी सुनो, हर चैप्टर में ये फॉलो होगा तो आज टाइम लगाऊंगी, आगे वाले चैप्टर में मैं ये बातें आपको नहीं बताऊंगी। <coughs> दूसरी चीज, जब मैं यहाँ कंटेंट पढ़ा रही होंगी आपको चार क्लासेस में, तो डेली मैं आपको 10 से 12 एमसीक्यू कराती हूँ। डेली आपके 10 से 12 मैं एमसीक्यू कराऊंगी। अच्छा, जब हमारा चैप्टर नंबर वन कंप्लीट हो जाएगा आफ्टर दी फोर लेक्चर, तो आपको भी अपने मटेरियल से, जो आईसीआई का मटेरियल है या जो भी आप यूज़ कर रहे हो, कोई स्कैनर आप ले सकते हो, आपको पीडब्ल्यू से, ca wallah से आपको डेली बेसिस पे डीपीपीज मिलते हैं, तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके पास इकट्ठे हो जाएंगे। तो जैसे ही अपना चैप्टर नंबर वन कंप्लीट हो जाए, आपको सबसे पहले आईसीएआई जो ज्ञान का भंडार है, इसके पीछे हर एक चैप्टर के पीछे लगभग 50-60, किसी के पीछे 100, किसी के पीछे 150 एमसीक्यूज हैं। इनको आपको अपने हैंड से करना है। जब आप ये एमसीक्यू कर रहे होगे, आप लिटरली फील करोगे कि more than 50% MCQs ma'am class में करा चुकी हैं, और थोड़े मोड़े इजी इजी एमसीक्यूज हैं जो हम आपके लिए एज अ होमवर्क छोड़ते हैं, वो आपको यहाँ पे एज अ प्रैक्टिस करने हैं। डीपीपीज आप कर लेना। मैं आपको सजेस्ट करती हूँ कि जो आप डीपीपी करोगे हमेशा एक पर्टिकुलर पूरा चैप्टर फुल फ्लेज खत्म होने के बाद ही करना, क्योंकि क्या होता है कुछ कॉन्सेप्ट्स आपके अधूरे होंगे, कुछ पूरे होंगे, कुछ बिछड़े होंगे, कुछ रास्ते में पड़े होंगे, तो आप फंस सकते हो, और जहां पे फंसते हैं वहां पे दिमाग के हारे हार हो जाती है।
कॉन्फिडेंस डाउन होना शुरू हो जाता है। तो पहले पूरा एक चैप्टर बढ़िया तरीके से अपन ने कर लिया, आपने 20 30 40 मिनट लगा के उसका स्टडी भी, सेल्फ स्टडी भी कर लिया, उसके बाद आपने आईसीआई के एमसीक्यू भी कर लिए। अब आपको जहां से जो टेस्ट मिले, जो क्वेश्चन मिले, स्कैनर ले लो एक पीवाईक्यूज जिसमें होते हैं सारे पिछले 8-10 साल के, इसको करना आप शुरू कर दो। बस इतना कर लो बेटा, इको में मैं गारंटी से बोल रही हूँ आप 95 प्लस स्कोर करोगे। झड़ लग जाती है बच्चों की फास्ट ट्रैक बैच में 95 प्लस वालों की, जो इस स्ट्रैटेजी को फॉलो करता है। कोई बहुत टिपिकल स्ट्रैटेजी नहीं है, this is a simple strategy जो आपको अपने ये 8 से 10 चैप्टर में फॉलो करनी है। टोटल में 10 चैप्टर है, दसों चैप्टर में बस इतनी सी बात आपको फॉलो करनी है। आ जाओ अब स्टार्ट करते हैं अपन आज की क्लास। <coughs> आज की क्लास तो स्टार्ट हुए 10 मिनट हो गए, लेकिन अब आज का <laughs> चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तो आज मैं बहुत ज़्यादा कुछ पढ़ाने नहीं वाली हूँ आपको, क्योंकि चैप्टर ही बहुत छोटा सा है। देखो कम पढ़ेंगे, बढ़िया पढ़ेंगे, क्वालिटी वाला पढ़ेंगे, ऐसा पढ़ेंगे कि पेपर आएगा तो यहीं से आएगा, क्वेश्चन आएगा तो यहीं से आएगा। आंख बंद करके विश्वास कर लो, जब रिजल्ट आए तो मिठाई का डब्बा भी लेके आना है साथ में, ठीक है जी। हाँ, अब ध्यान दो मेरी बात पे। आज का जो हमारा टारगेट रहने वाला है, बस ये तीन छोटे छोटे से टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं। जो चैप्टर है हमारा 1, उस चैप्टर का नाम है nature and scope of business economics. इस चैप्टर में इतनी सारी बातें बताई गई है, ढेर सारी बातें आपको दिख रही है। वन बाय वन हम ये सारी बातें कवर करेंगे। इतनी बातें मैं आज आपको पढ़ाने वाली हूँ। This is the today's target, this is the today's target. चलिए, तो जैसे ही हम अपनी आज की क्लास स्टार्ट करते हैं, सब्जेक्ट का नाम है business economics. एकदम स्क्रैच से आपको पढ़ने को मिलेगा, तो आपके मन में डाउट नहीं रहना चाहिए कि मैम हमने डिटेल क्लास में ढंग से नहीं पढ़ा, या हमने पढ़ा ही नहीं, या हमने कहीं और पढ़ा, हमारे कॉन्सेप्ट क्लैरिटी अधूरी है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप लिटरली जब फास्ट ट्रैक पढ़ रहे होगे मुझसे, you will realise कि कुछ छूटा ही नहीं, या कुछ पहले आपका अधूरा था तो वो ट्रिपल रेंज में पूरा हो गया है। चलो अब यहां पे देखो, जो हमारा सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट का नाम है business economics. Business economics. अब ट्वेल्थ तक तो आप पढ़ते हुए आ रहे हो एक सब्जेक्ट जिसका नाम होता था economics. तो पहली बात यही आ जाती है कि आखिरकार economics और business economics में डिफरेंस क्या है।
और जनरली आप अपनी लाइफ में एक वर्ड और सुनते हो जिसको हम बोलते हैं इकोनॉमी, जिसको हम बोलते हैं इकोनॉमी। तो ये तीन वर्ड हमारे सामने आ गए। ये तीन वर्ड आपको पल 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 सताते रहते हैं, परेशान करते हैं। आपसे कोई दोस्त पूछ लेगा, कोई आपकी दोस्तनी पूछ लेगी, और बेसिकली लोग आपकी नॉलेज चेक करने के लिए भी पूछ लेंगे या फिर आपको कंफ्यूज करने के लिए जरूर पूछ लेंगे <coughs> कि what is the difference between economy and economics and business economics. तो अब ध्यान दो कि इकोनॉमी क्या है। सबसे पहले इकोनॉमी, इकोनॉमी मतलब हमारे आसपास का जो माहौल है। आप अपने घर के बाहर बालकनी में निकलो और देखो कि वहां पे ढेरों सारी एक्टिविटीज चल रही होंगी। अगर आप एक कमर्शियल एरिया में रहते हो तो आप देखोगे कि सामने सब्जी की दुकान होगी, साइड में एक डेयरी होगी, एक बेकरी की दुकान होगी आपके घर के आसपास, ऑटो वाला घर के नीचे से निकल के जा रहा होगा, एक साइड से रिक्शे वाला निकल के जा रहा होगा। सो जहां पे हम रह रहे हैं, जो हमारे आसपास का सराउंडिंग है, that is economy. आप यहाँ पे देख सकते हो ये भैया कैप्सिकम शिमला मिर्च बेच रहे हैं, यहाँ पे ऑटो वाला ऑटो चला रहा है, ये चिंकी गाने सुन रही है, ये सोनू दूध बेच रहा है। तो ये सब मिलके हमारी इकोनॉमी फॉर्म होती है, ये सब मिलके हमारी इकोनॉमी बनाते हैं। ये सब इकोनॉमी के अंदर एक्टिविटीज हो रही है। अगर इन एक्टिविटीज को मैं जोड़ दूं तो मेरी इकोनॉमी बन जाती है। अब ये देखो, ये मेरे आज के जमाने की इकोनॉमी कितनी सुंदर है, डेवलप हो गई है पूरी तरह से, बड़ी बढ़िया दिख रही है। ये देखो, ये पुराने जमाने की इकोनॉमी। तो इकोनॉमी मीन्स जो हमारे आसपास की सराउंडिंग है। अब इकोनॉमी हम बोलते हैं ना, बताओ हमारे देश की इकोनॉमी कैसी है, बताओ हमारे स्टेट की इकोनॉमी कैसी है, आपके घर की इकोनॉमी कैसी है, आपके एरिया की इकोनॉमी कैसी है, अरे आपकी पर्सनल इकोनॉमी कैसी है। तो इकोनॉमी तो हर लेवल पे है। वर्ल्ड के बारे में बताओ, वर्ल्ड की इकोनॉमी कैसी चल रही है। तो जब कोरोना आया था पूरे के पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी गिर गई थी। अब देखो वापस से इकोनॉमी रिवाइव हो रही है। तो इकोनॉमी वर्ल्ड लेवल पे भी होती है, इकोनॉमी कंट्री लेवल पे भी होती है, इकोनॉमी स्टेट लेवल पे भी होती है, इकोनॉमी आपके पर्टिकुलर घर के लेवल पे भी होती है। सो जो हमारे आसपास का माहौल है that is economy. अच्छा, ये जो इकोनॉमी है, इस इकोनॉमी में कौन रहता है?
आप रहते हो? यस मैम, आप रहते हो। आप मतलब इंडिविजुअल, आप, मैं, आपके मम्मा, आपके पापा, आपके दोस्त, आपके दोस्तनी, आपके रिश्तेदार, इंडिविजुअल लोग भी रहते हैं, ठीक है जी। और कौन रहता है मैम? कंपनीज भी तो रहती हैं, कंपनीज जिनको हम फर्म बोलते हैं, फर्म भी बोलते हैं, बिजनेस भी बोलते हैं। ये सब टर्मिनोलॉजीज है, मैं सारी सारी लिखूंगी सो that कहीं पे कोई भी वर्ड अगर रिपीट होगा तो आपको पता होना चाहिए। इसको हम कंपनी भी बोल देते हैं। जैसे कि आप देखोगे अपने इंडियन इकोनॉमी में रिलायंस इंडस्ट्री है कि नहीं? यस मैम है। टाटा, यस मैम है। अच्छा, और कौन रहता है मैम? गवर्नमेंट भी तो रहती है। मैंने कहा बिल्कुल रहती है। और बताओ और कौन रहता है? बस मैम यही लोग रहते हैं। जैसे हम लोगों को क्या बोल दिया जाएगा? कंज्यूमर। हम लोग डिमांड करते हैं। अब ये कंपनीज वगैरह है, ये क्या करती है मैम? ये प्रोडक्शन करती हैं, तो इनको क्या बोल दिया जाएगा? प्रोड्यूसर। और ये गवर्नमेंट हो गई जो हमारे देश को चला रही है। तो इकोनॉमी में ये सब लोग रह रहे हैं। इन सबसे मिलके क्या बनती है बेटा? इकोनॉमी। I hope कि आपको इकोनॉमी वेरी मच क्लियर होगा। अच्छा, इस इकोनॉमी में बेटा ढेर सारी प्रॉब्लम है, बहुत प्रॉब्लम है। आप खुद सोचो ना, बीइंग अ इंडिविजुअल, क्या आप अपनी लाइफ से खुश हो? नहीं। क्या आपका दोस्त आप अपनी लाइफ से खुश है? नहीं। क्या दोस्तनी खुश है? नहीं। क्या आपके पेरेंट्स बहुत खुश हैं? नहीं। क्या हम खुश हैं? नहीं। तो खुश कौन है? बस ईश्वर। <laughs> तो बेसिकली हर कोई इकोनॉमी के अंदर प्रॉब्लम फेस कर रहा है। प्रॉब्लम कैसी? Problem of the scarcity. Problem of the scarcity. Scarcity का मतलब होता है किसी चीज की कमी होना। जैसे कि आपका इस वक्त किल्लत का दौर चल रहा है, आपके पास हमेशा रिसोर्सेज की कमी रहती है। पापा हर वक्त देते हैं, हर महीने 500, और 500 से बेटा आपका क्या ही होना है, क्योंकि अब आप ca foundation में आ चुके हो, खर्चे आपके बढ़ चुके हैं, थोड़े दो चार खर्चे एक्स्ट्रा भी बढ़, बढ़ जाते हैं, आप बढ़ा लेते हो। तो किल्लत का वक्त आपका भी चल रहा है। अब क्या आप बताओ कि क्या हमारा किल्लत का वक्त नहीं चल रहा होगा? हमारा भी चल रहा होगा, क्योंकि जब पैसा आना शुरू होता है तो अगर ज्यादा पैसा आता है तो हम और ज्यादा की ख्वाहिश रखते हैं। क्या आपके मम्मी पापा का किल्लत का वक्त है? पहले से कम होगा, लेकिन फिर भी जो पैसा आ रहा होगा वो भी सफिशिएंट नहीं होगा। पैसा जितना भी आ जाए कभी सफिशिएंट लगता है क्या? नहीं, हमेशा हमें लगता है यार और आए, भगवान छप्पर फाड़ के दो। जिस दिन भगवान पूरा छप्पर फाड़ देंगे ना, तब हमें लगेगा दो चार छप्पर और फाड़ दो। तो बेसिकली इकोनॉमी में जो रिसोर्सेज हैं, जो रिसोर्सेज हैं बेटा, जो रिसोर्सेज हैं वो बहुत लिमिटेड हैं। हर किसी के पास लिमिटेड रिसोर्सेज हैं।
उन लिमिटेड रिसोर्सेज से हमें अपनी अनलिमिटेड इच्छाओं को पूरा करना पड़ता है। अब आपकी इच्छाएं तो बेटा अनलिमिटेड होंगी, इसी एज में अनलिमिटेड होंगी। आपको लगता होगा कि भगवान पापा इस मंथ इतना पैसा दें कि मेरी बढ़िया से जिम भी चल जाए, मेरा प्रोटीन शेक भी आ जाए और मैं पैसा बचा भी लूँ, मैं चिंकी को गिफ्ट भी दे दूँ, मैं बुक भी पढ़ लूँ, मैं फीस भी भर दूँ और मैं एक बढ़िया सी बाइक भी खरीद लूँ। तो ये सब आपकी इच्छाएं हैं। अगर मान लो आपके महीने का बिल आपने जोड़ के पचास हजार बना दिया और पापा ने आपको साठ हजार दे दिया, फिर क्या होगा? फिर आपकी इच्छाएं और बढ़ जाएंगी, और बढ़ जाएंगी, और बढ़ जाएंगी। That means जो इच्छाएं हैं, जो विशेज हैं, जो वांट्स हैं, जो ह्यूमन बींग्स हैं, that are unlimited. जो आपकी इच्छाएं हैं बेटा, जो आपकी वांट्स हैं, जो आपकी वांट्स हैं, वांट्स को ह्यूमन बींग्स भी बोला जाता है, तो ये वर्ड आपको जगह जगह दिख जाएगा, तो याद रखना। ये जो वांट्स हैं, जो ह्यूमन बींग्स हैं, जो आपकी नीड है, ये कैसी है बेटा? अनलिमिटेड है। और जो आपके पास रिसोर्सेज हैं वो बहुत लिमिटेड है। अब क्या करना होता है आपको? अपने लिमिटेड रिसोर्सेज से अपनी अनलिमिटेड इच्छाओं की पूर्ति करनी है। अब दिक्कत आ गई कि यार पापा ने दिया है पाँच सौ रुपया, खर्चा हो रहा है महीने का बारह सौ रुपया, बताओ क्या करूं, सात सौ रुपये कहां से लाऊं? नहीं लाओगे तो आपको अपनी थोड़ी इच्छाएं कम करनी पड़ेंगी। तो प्रॉब्लम तो आप फेस कर रहे हो, कौन सी प्रॉब्लम फेस कर रहे हो? स्कैरसिटी की। ये प्रॉब्लम आप नहीं फेस कर रहे हो, ये प्रॉब्लम हम भी फेस कर रहे हैं, आपके दोस्त भी फेस कर रहे हैं, आपके फ्रेंड्स, आपके रिलेटिव, आपकी दोस्तनी सब फेस कर रहे हैं, भारत सरकार भी फेस कर रही है, विदेश के जो नागरिक है वो भी फेस कर रहे हैं, विदेश की जो कंट्रीज हैं जिन्हें वो वो, वो, वो करते रहते हैं वो भी फेस कर रही है, हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी भी फेस कर रहे हैं, अनिल अंबानी, मुकेश अंबानी, इनकी जो कंपनीज हैं वो भी फेस कर रही है, रतन टाटा जी की जो कंपनी है वो भी फेस कर रही है, नेस्ले की कंपनी है वो भी फेस कर रही है। हर कोई बेटा रिसोर्सेज की प्रॉब्लम फेस कर रहा है, स्कैरसिटी ऑफ the resources की प्रॉब्लम से हर कोई जूझ रहा है। हर कोई चाहता है पैसा आए, पैसा आए, पैसा आए, जिसके पास जितना आता है उतना ही कम पड़ जाता है। तो ये प्रॉब्लम हर कोई फेस कर रहा है। So this is the problem of the economy. Problem क्या है?
Scarcity of the resources. अब जहां प्रॉब्लम है वहां पे मोटिवेशनल स्पीकर्स आते हैं प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, लोग आते हैं अपना ज्ञान देने के लिए, सब आते हैं अपनी किताब लेके, अरे हमारी किताब पढ़ो, इस समा इस समस्या का समाधान पाओ, यहाँ जाओ इस समस्या का समाधान पाओ। तो हर कोई अपने मंत्र, गुरु मंत्र लेके आता है कि लो बेटा ये पढ़ो और इस समस्या का समाधान पाओ। तो इन्हीं प्रॉब्लम को, इकोनॉमी की इस प्रॉब्लम को सुलझाने के लिए एक सब्जेक्ट का जन्म हुआ जिसको बोला गया economics. तो economics is nothing, this is the subject. इस सब्जेक्ट के अंदर हम एक्चुअल में लिखा हुआ पढ़ते हैं कि जो वांट्स हैं वो अनलिमिटेड है, जो रिसोर्सेज हैं, रिसोर्सेज को रिसोर्सेज को बेटा मींस भी बोला जाता है, तो कभी-कभी ये वर्ड भी एग्जाम में आता है, लिख लेना। रिसोर्सेज हैं वो कैसे हैं बेटा, लिमिटेड है। सो, अब हमें अपने लिमिटेड रिसोर्सेज से अपनी अनलिमिटेड इच्छाओं को पूरा करना पड़ता है, जिससे हमें मैक्सिमम लेवल का सेटिस्फैक्शन मिल जाए। सो, जो प्रॉब्लम इकोनॉमी में है उसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हमें economics के सब्जेक्ट को पढ़ के मिलता है। नाउ अब आपको ये क्लियर हो जाना चाहिए, इकोनॉमी जो हमारी सराउंडिंग है और economics is a subject जो हम यहाँ पे फेस करते हैं वो यहाँ पे हमें लिखा हुआ मिलेगा, साथ ही साथ उसका सॉल्यूशन भी हमें economics में मिलेगा। मैम ये तो समझ आया, अब एक नई चिड़िया और आ रही है, उसका भी बताओ। कौन सी चिड़िया? उड़ते उड़ते आ गई एक चिड़िया जिसका नाम है Business Economics. चलो तो पहले एक बार ये देख लो, ये डायग्राम आपने देख लिए, अरे और डायग्राम देखो। तो economics क्या है? Economics एक सब्जेक्ट है, ज्ञान का भंडार। क्या है बेटा ये? ज्ञान का भंडार, ज्ञान का <laughs> भंडार। अच्छा, तो अपन ने ये देखा कि इकोनॉमी के अंदर आपकी हमारी मतलब इंडिविजुअल की प्रॉब्लम होती है, प्रोड्यूसर मतलब कंपनी की भी प्रॉब्लम्स हैं, अभी अभी हमने देखा गवर्नमेंट की भी प्रॉब्लम है, तो सबकी प्रॉब्लम है इकोनॉमी में, इसीलिए हम इकोनॉमिक सब्जेक्ट की स्टडी करते हैं। तो मैम अब ये बताओ कि what is business economics. अब तो हमारे पास हमारे दिमाग में एक ही क्वेश्चन डगमगा रहा है कि ये Business Economics क्या है, ये Business Economics किस चिड़िया का नाम है, ये बताओ।
अच्छा, मेरा आप सबसे क्वेश्चन है, देखो अपनी पहली क्लास है तो आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट में रिप्लाई तो कर ही नहीं पाओगे, कमेंट में रिप्लाई लेकिन आपको ज़रूर करना है। जब भी मैं कुछ पूछूं या फिर मैं रिवीजन कराऊं, बस आप ये समझ लो, अगर आप मुझे कोई गिफ्ट देना चाहते हो, आप मुझे कुछ भी देना चाहते हो, तो वो मेरे लिए सबसे बेस्ट होता है कि मेरे क्वेश्चन का आप आंसर कर दो। उससे मुझे ये पता लगता है कि आपका लेवल क्या चल रहा है। मैं हर एक बच्चे के कमेंट जरूर रीड आउट करती हूँ और क्लासेस में उन्हीं बच्चों के नेम्स भी लेना शुरू कर देते हैं। इससे बच्चे को भी पता लगता है कि टीचर का हमारे ऊपर फोकस है और टीचर को पता लगता है कि बच्चा कहाँ पे लैग कर रहा है, बच्चा कितना एक्टिव है, कितना हमको कैच कर पा रहा है। उससे हमारी जो आने वाली क्लासेस है वो बहुत बेहतर चलती है। फोकस। बिजनेस क्या है? चलो सभी बच्चे के दिमाग में ढेर सारे बिजनेस गूंज रहे होंगे। आप हर एक बच्चा एक एक एग्जाम्पल लिखो जो भी आपकी आंखों में आ रहा है। मैम सब्जी वाला सब्जी बेच रहा है, क्या वो बिजनेस है? हाँ बेटा वो बिजनेस है, ट्रेडिंग बिजनेस है। मैम हमारे घर के सामने एक खेत है, उसमें फार्मर फार्मिंग कर रहा है, क्या वो कोई बिजनेस है? यस बेटा, वो एक एग्रीकल्चर बिजनेस है। ये रहा, ये एक एग्रीकल्चर बिजनेस है। मैम हमारे घर से थोड़ा सा दूर एक ना हस्बेंड्री है, वहां पे पशु पालन होता है, वहां पे मुर्गी पालन होता है, क्या एक बिजनेस है? यस बेटा, ये भी बिजनेस है, पोल्ट्री फार्मिंग भी एक बिजनेस है। So this is also business. Ma'am एक ना फैक्ट्री लगी है, उस फैक्ट्री में चिप्स बन रहे हैं, वो चिप्स हमें बहुत पसंद है, बड़े चटकीले चिप्स होते हैं, मजा आ जाता है, उन चिप्स के हम बहुत दीवाने हैं। बताओ मैम उस फैक्ट्री में जो चिप्स बन रहे हैं क्या वो बिजनेस है? हाँ बेटा वो भी बिजनेस है। इसको हम बोलते हैं फूड इंडस्ट्री या फिर food business, food processing industry या फूड प्रोसेसिंग बिजनेस आप बोल सकते हो। मैम हमारे घर से कईयों किलोमीटर दूर चले जाओ तो वहां पे ना खुदाई चल रही है, जमीन में से एक्सट्रैक्शन करने का काम चल रहा है। ऐसा लग रहा है कि जमीन के अंदर से ना कोई खनिज निकलेगा, गोल्ड निकलेगा, कोयला निकलेगा, कुछ तो निकलेगा। क्या मैम वो बिजनेस है? हाँ बेटा, उसको हम बोलते हैं माइनिंग का बिजनेस। तो ये भी एक बिजनेस है, बिजनेस है, अंदर खुदाई चल रही है। आपने अभी देखा होगा थोड़े दिन पहले <clears throat> कि माइनिंग में कुछ लोग फंस गए थे, तो वो बेसिकली माइनिंग के अंदर काम चलता रहता है, खुदाई चलती रहती है, लोग जमीन के अंदर जो केव्स होती है उनके अंदर रह के काम करते हैं, कभी-कभी वो फंस जाते हैं। अभी हाल ही का केस है पढ़ना, इसके ऊपर एक मूवी भी आई हुई है, तो ये भी एक केस है। तो ये भी बेसिकली एक बिजनेस है। बाकी आप देखो बड़े बड़े गुड़गांव वगैरह में चले जाओ, कभी आओ गुड़गांव तो बताना, हम मिलेंगे आपसे। तो गुड़गांव वगैरह की साइड आ जाओ तो आप देखोगे बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बन रही हैं। नोएडा साइड चले जाओ, बड़ी बड़ी इमारतें बन रही हैं, जगह जगह फ्लैट बन रहे हैं, मैम डीएलएफ वाले फ्लैट बनवा रहे हैं। तो क्या एक बिजनेस है? हाँ बेटा ये भी बिजनेस है, इसको बोला जाएगा कंस्ट्रक्शन का बिजनेस। तो ये क्या है? कंस्ट्रक्शन बिजनेस है। ऐसे ही <clears throat> सोनू बोलता है कि मैम मेरे ना घर के पीछे बहुत धुआं निकलता है, वहां शायद कोई कारखाना लगा है, उस कारखाने में प्लास्टिक के खिलौने बन रहे हैं, क्या वो कोई बिजनेस है? हाँ बेटा, वो इंडस्ट्री हो गई ना, प्रोडक्शन इंडस्ट्री, जहां पे प्रोडक्शन हो रहा है, जहां पे प्रोडक्शन हो रहा है। सो ये प्रोडक्शन का बिजनेस हो गया। तो बिजनेस कई प्रकार के होते हैं, मैं तो छह सात एग्जाम्पल ही यहाँ पे आपके सामने लिख रही हूँ कि जैसे प्रोडक्शन हो गया, माइनिंग का बिजनेस हो गया, कंस्ट्रक्शन का बिजनेस हो गया, एग्रीकल्चर, पोल्ट्री, फूड प्रोसेसिंग हो गया, और भी ढेर सारे होते हैं। आप मुझे बताओ, जैसे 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 कम्युनिकेशन का हो गया, जैसे रिलायंस वालों ने जगह जगह टावर लगा रखे हैं, रे बिछा रखी है, रे ऑप्टिक, फाइबर ऑप्टिक, तो कम्युनिकेशन का बिजनेस हो गया। और बताओ, और बताओ, है कोई बच्चा जो बढ़िया बढ़िया और एग्जाम्पल दे? चलो कमेंट में आप लिख के बताना, ठीक है जी। बैंकिंग का बिजनेस हो गया, इंश्योरेंस का बिजनेस हो गया, तो ये सब क्या है, बिजनेसेस ही है। ट्रांसपोर्टेशन का बिजनेस हो गया, तो ये सब क्या है, बिजनेस है। अब मुझे एक बात बताओ बेटा, हर एक बिजनेस में कोई ना कोई दिक्कत तो है ही ना, क्या हर एक बिजनेस में कोई ना कोई प्रॉब्लम है? यस मैम, हर एक बिजनेस प्रॉब्लम फेस कर रहा है। प्रॉब्लम ऑफ स्कैरसिटी, किस चीज की प्रॉब्लम है बेटा? Problem of scarcity, problem of, लिखते जाना थोड़ा थोड़ा जरूरी है बेटा। प्रॉब्लम ऑफ स्कैरसिटी कैसे? अब यहाँ पे देखो प्रोडक्शन हो रहा है, तो ये सोचे कि एक काम करता हूं, मैं प्लास्टिक के खिलौने भी बना लेता हूं, मैं ही जूते भी बना लेता हूं, मैं ही कपड़े भी बना लेता हूं, मैं ही चिप्स बना लेता हूं, मैं ही मोमोज बना लेता हूं, मैं ही समोसे बना लेता हूं, मैं ही कंप्यूटर बना लेता हूं, मैं ही लैपटॉप बना लेता हूं। क्या एक पर्सन ब्रह्मा जी का अवतार ले सकता है? एक इंडस्ट्री नहीं ना, वो सब कुछ थोड़ी ना कर सकता है भाई, इतना पैसा थोड़ी ना तुम्हारे पास। चुपचाप से शांति करो, सिर्फ एक प्रोडक्ट या दो प्रोडक्ट या तीन प्रोडक्ट सोचो जो आपके औकात में है, जितना पैसा आपकी पॉकेट में है, सारा बना नहीं सकते तो सोचना क्यों है। ये सब कुछ नहीं प्रोड्यूस कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि इनके पास जो रिसोर्सेज है बेटा वो लिमिटेड है। तो जब रिसोर्सेज इनके लिमिटेड हो गए तो प्रॉब्लम ऑफ स्कैरसिटी आएगी कि नहीं? यस मैम। ऐसी माइनिंग वाले, और एक काम करो, यहाँ भी खुदाई करते हैं, यहाँ से तेल निकालेंगे, वहां करते हैं कोयला निकलेगा, वहां करते हैं हीरा निकलेगा, वहां करते हैं सोना निकलेगा, वहां करते हैं चांदी निकलेगा। तो भाई खुदाई करने के लिए पैसा चाहिए, रिसोर्सेज। तो हर जगह तुम खुदाई नहीं कर सकते, तुम पूरे भारत को खोद के नहीं रख सकते हो। तो रिसोर्सेज क्या है? लिमिटेड। आपको सोचना पड़ेगा, आपको रिसर्च करनी पड़ेगी कि कौन सा पर्टिकुलर एरिया ऐसा चूज करे कि जहां पे 99% चांसेस हो कि अगर खुदाई करी जाए तो कुछ निकले।
कंस्ट्रक्शन वाले भी बेटा हर जगह थोड़ी ना कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, इन पे इतना ही पैसा होता तो गाँव देहातों कस्बों में भी चले जाते, डीएलएफ वाले वहां जाके भी मल्टी कॉम्प्लेक्स बिजनेस बनाते, मॉल बनाते। लेकिन इनको पता है कि हमारे पास पैसा लिमिटेड है, पैसे का सही यूज करेंगे, वहां पे बनाएंगे जहाँ लोग पैसा खर्च करने के लिए रेडी हो, जो कॉम्प्लेक्स बिल्डिंग में आए, जो बिग बाजार में आए, जो मॉल में आए। तो ये हर जगह कंस्ट्रक्शन नहीं करते। क्यों? क्योंकि मैम रिसोर्सेज लिमिटेड है। ऐसे ही बेटा एग्रीकल्चर वालों के पास भी लैंड लिमिटेड है, land is also the resources, तो रिसोर्सेज यहाँ भी लिमिटेड हो गए, इनके पास भी जगह लिमिटेड होगी, लेबर लिमिटेड होगी, पैसा लिमिटेड होगा बेसिकली, तो यहाँ पे भी बेटा रिसोर्सेज लिमिटेड होंगे। तो इन सबको problem of the scarcity face करनी पड़ रही है। और जब जब प्रॉब्लम ऑफ the scarcity आएगी तब तब बेटा इनको क्या करना पड़ेगा मैम, इनको डिसीजन मेकिंग करनी पड़ेगी, इनको डिसीजन मेकिंग करनी पड़ेगी ताकि ये अपने जो लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, जो इनके पास लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, उसका ये ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन कर पाए। ऑप्टिमम मतलब बेहतरीन तरीके से यूटिलाइजेशन कर पाए, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन कर पाए। अब बेटा ये डिसीजन मेकिंग कहां पे होगी, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कहां पे मिलेगा? ज्ञान का भंडार में मिलेगा। ज्ञान का भंडार कौन है बेटा? economics. तो वापस से अगर मैं बोलूं कि बिजनेस में आने वाली प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझे चाहिए तो मुझे क्या पढ़ना पड़ेगा? Business economics. अब बोलो प्रेम से वाह वाह, अब बोलो सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में प्रेम से वाह वाह। अब क्लियर हुआ कि नहीं? यस। बाल की खाल निकाल देंगे बेटा, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको, ये समझ लो। अब एटलीस्ट ये क्लियर है ना कि पढ़ना क्या है 63 डेज में, सब्जेक्ट क्यों बना, सब्जेक्ट का जन्म क्यों हुआ। अब आ जाओ, अब हम जो आपको पढ़ाएंगे बेटा सब आपके कंट्रोल में होगा। कलर कौन सा पसंद करते हो बता दो। चलो लाइट ब्लू ले लेते हैं, स्काई कलर। अब आती है economics. अब आपको सब आता है, अब आज की क्लास में आपकी पूरी तरह से कमांड बन चुकी है, अब मैं जो पढ़ाऊंगी सब आपको आता है। What is economics? Economics क्या, अब हलवा है आपके लिए। चलो economics क्या है मैम? economics एक सब्जेक्ट है जहां पे हमें प्रॉब्लम्स भी लिखी हुई मिलेंगी, साथ ही साथ उन प्रॉब्लम का हमें सॉल्यूशन भी मिलेगा। जैसे अब ये दिखा देते हैं आपको, ये रहा economics क्या है, जहां पे प्रॉब्लम के साथ सॉल्यूशन मिल जाए, वही हमारा सब्जेक्ट है, वही ज्ञान का भंडार है। जो ह्यूमन बीइंग्स है, मतलब कि जो वांट्स हैं, जो इच्छाएं हैं, वो क्या है बेटा, अनलिमिटेड है, हम यही पढ़ते आ रहे हैं। जो मीन्स है, मीन्स मतलब जो रिसोर्सेज हैं, रिसोर्सेज क्या है मैम, लिमिटेड है। जो रिसोर्सेज हैं वो क्या है, रिलेटिवली स्कार्स है, रिलेटिवली स्कार्स है। दिस इज द कीवर्ड, इसे हाईलाइट कर लो, इंपॉर्टेंट है। आपसे एमसीक्यू में पूछा जाता है कि बताइए जो रिसोर्सेज है वो रिलेटिवली स्कार्स हैं, एब्सोल्युटली स्कार्स हैं, both, none of the above. तो आपको लिखना पड़ेगा कि जो रिसोर्सेज हैं वो रिलेटिवली स्कार्स हैं। रिलेटिवली स्कार्स का क्या मतलब होता है कि जो आपकी वांट्स हैं उनके कंपैरिजन में बेटा कमी है, उनके कंपैरिजन में वो कम है। अच्छा, जब हमारे जो इच्छाएं हैं वो ढेर सारी हैं, जो हमारे पास रिसोर्सेज हैं वो लिमिटेड है, अब क्या करें, इस प्रॉब्लम का समाधान कैसे निकालें? मैम जो रिसोर्सेज हैं उनको कुछ इस तरह से यूटिलाइज करो कि हम अपनी मैक्सिमम लेवल ऑफ वांट्स को पूरा कर पाएं, मैक्सिमम लेवल ऑफ वांट्स को पूरा कर पाएं, जिससे हमें ज़्यादा खुशी मिले, हमें मैक्सिमम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिल जाए, हमें मैक्सिमम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिल जाए। आओ इसी बात को मैं एक एग्जांपल से आपको समझाती हूँ। तो दिस इज द एग्जाम्पल. बेटा खुश हो रहा है ये बच्चा, आप देख रहे हो, यही है सोनू, जिसको मैं कह दूं सोनू वो यही है सोनू। सोनू का हैप्पी बर्थडे टू यू आ रहा है, सोनू का हैप्पी बर्थडे टू यू आ रहा है। अब आपको, आपका भी आता ही है कभी ना कभी, तो साल में एक आधा बार, किसी किसी का चार साल में एक बार, बहुत अनलकी होता होगा ना वो बच्चा। नहीं, लकी भी हो जाएगा जब खुद के पैसों से कमाओगे तब आपको लगेगा बर्थडे कम ही आए तो ही अच्छा है। चलिए <laughs> तो हैप्पी बर्थडे टू यू का बर्थडे आ गया, बर्थडे बॉय गया मम्मा पापा के पास, मम्मा पापा को बोलता है हैप्पी बर्थडे टू यू आ रहा है मेरा पापा, पैसे चाहिए, पार्टी वार्टी देनी पड़ेगी दोस्तों को, बताओ क्या करें। पापा ने कहा देख बेटा पाँच सौ रुपये ही दूंगा, ज़्यादा कुछ नहीं दूंगा, जो करना है इसमें कर लो। बच्चे ने मम्मी को बोला mummy happy birthday to you आ रहा है, मम्मी ने कहा ले पाँच सौ मैं भी दे देती हूँ, क्योंकि मम्मी जनरली ज़्यादा जल्दी मेल्ट हो जाती हैं। दादी दादू के भी पास गया होगा, तो कुल मिला के ये बच्चे ने दो हज़ार रुपया इकट्ठा कर लिया। दादी ने दे दिया, दादी जल्दी और ज़्यादा जल्दी मेल्ट हो जाती हैं, तो दादी ने दे दिया सात सौ रुपया और दादू ने भी दे दिया तीन सौ रुपया, फॉर एन एग्जाम्पल। तो टोटल में इस बच्चे के पास जो रिसोर्सेज हुए वो कितने हुए जरा बताओगे? रिसोर्सेज कितने हो गए?
रिसोर्सेज हो गए अपने सोनू के पास दो हजार रुपये। ये रिसोर्सेज लिमिटेड हैं कि नहीं? यस मैम, बस दो ही हजार रुपया है। अब सोनू की वांट्स देखो, इसकी इच्छाएं देखोगे अभी आप तो आपको समझ आएगा क्या अनंत इच्छाएं हैं। ये सोनू और कोई नहीं बेटा, ये सोनू आप ही हो। हम जब सोनू बोले, चिंकी बोले, मतलब हम आप ही लोगों से बातें कर रहे हैं। अब सोनू कह रहे हैं यार मेरे को ना अपने दोस्तों को मूवी दिखानी है, इस टाइम मूवी आई है ना अभी जो आई है बिल्कुल। अच्छा आपको मैं एक बात बता दूं, आपको एकदम फ्रेश रिकॉर्डिंग मिल रही है। हम आज रिकॉर्ड करते हैं तो दो तीन दिन में क्लास एक आधा दिन में आपको मिल जाती है, तो आपको ये डाउट नहीं लेना है कि मैम ये रिकॉर्डेड बहुत पुराना है क्या। ये बिल्कुल आप ये समझ लो आप ही के लिए रिकॉर्ड किया जा रहा है, एकदम फ्रेश रिकॉर्डेड है, एकदम फ्रेश रिकॉर्डेड है। तभी मैं आप सबसे बोलती हूँ कि आप कमेंट करो, जब आप कमेंट करोगे ना तो आपका नेम लेके मैं क्लास में डाउट डिस्कशन करूँगी। सो दिस इज द एकदम फ्रेश रिकॉर्डिंग, फ़ायदा उठाओ इसका। अच्छा वांट्स, सोनू कहता है मूवी भी देखूंगा, दोस्तों को भी दिखाऊंगा, अब केक भी चाहिए यार, हैप्पी बर्थडे टू यू, तो केक के बिना तो क्या ही मज़ा आएगा। अब अब ऐसे इन कपड़ों में तो चले नहीं जाएगा ना, तो एक शर्ट खरीदने का भी इसका बहुत मन है, अच्छी सी शर्ट, पैंट तो ठीक है, जीन्स तो सारी एक ही जैसी लगती है, कितनी भी ले लो, तो एक शर्ट का भी इसका मन बन गया। इसने कहा यार कंचन मैम से पढ़ता हूँ तो मैम को भी तो चॉकलेट वगैरह कुछ ना कुछ तो भेजना पड़ेगा ना, अब हैप्पी बर्थडे टू यू तो अब ऐसे थोड़ी ना कि ठीक है थोड़ा बहुत इन बच्चों ने हमारा भी ख्याल रखा कि ठीक है मैम को भी तो बताएंगे, फिर मैम बोलेंगी क्लास में सबके सामने हैप्पी बर्थडे टू यू। तो ये सोनू के देख रहे हो ख्वाहिशें चल रही हैं, ख्वाहिशें। अब सोनू कह रहा है यार पार्टी भी देनी पड़ेगी, मैकडी में ले जाऊंगा या फिर डोमिनो में कहीं तो लेके जाएगा, कुछ नहीं तो ढाबे पे ही बिठा लूंगा, अब जैसे दोस्त होंगे वैसी ही पार्टी हो जाएगी, क्या ही जाता है। तो यहाँ पे पार्टी का खर्चा भी हम लिख देते हैं। सो दिस इज वांट्स, इसमें बेटा लिमिट नहीं है, मैं लिखूंगी बस इतनी क्योंकि बहुत है। अब मूवी में खर्चा आ रहा था मान लो तीन चार दोस्त हैं मिला के छः सौ रुपया, केक बेटा आज के टाइम में चार सौ से कम तो क्या ही आता है, शर्ट हज़ार से कम तो क्या ही शर्ट आएगी, चॉकलेट अब हमको देगा तो दस बीस वाली नहीं देगा, कम से कम दो सौ वाली तो दे ही देगा। <laughs> पार्टी, पार्टी का खर्चा, वो एक एक समोसा भी खिलाएगा, समोसा है, मोमोज आजकल तो मोमोज बहुत बेहतरीन है, सस्ते में अच्छा सस्ता मद्दा टिकाऊ खाना जिसे बोल सकते हैं। हाँ, तो पार्टी में मोमोज मान लो खिला देगा तो दो सौ रुपये का ये खर्चा, ठीक है जी। अब एक बार सोनू के खर्चे का टोटल करके आप मुझे बता दो कितना आ रहा है। छः सौ, चार सौ, हज़ार, हज़ार, दो हज़ार, ओ माई गॉड मैम चौबीस सौ रुपया। अब देखो हो गई दिक्कत। सोनू की जो वांट्स है बेटा वो और भी ज़्यादा थी, मैंने लिमिट लगा दी, दैट्स वांट्स आर अनलिमिटेड, लेकिन जो रिसोर्सेज हैं दैट्स आर लिमिटेड. अब सोनू क्या करेगा, क्योंकि मैम रिसोर्सेज के ऑल्टरनेटिव यूजेस भी हैं, वी ऑल नो that कि रिसोर्सेज के ऑल्टरनेटिव, ये भी लिख लेना, कीवर्ड में लिख रही हूँ, जो रिसोर्सेज होते हैं इनके ढेरों यूज होते हैं, अल्टरनेटिव यूज होते हैं, ये कीवर्ड है, रिसोर्सेज के ऑल्टरनेटिव यूज होते हैं। जैसे कि सोनू के पास दो हजार रुपए, एक तो सोनू के मन में लालच फूट रहा है कि मेरा हैप्पी बर्थडे मनना चाहिए, दूसरा अगर सोनू एक निहायती समझदार बच्चा है तो बोलेगा यार मैं क्यों इन सब चीजों में पढ़ूं, मैं एक काम कर रहा हूँ दो हजार में से पांच सौ रुपए अपने ऊपर खर्च करता हूँ और पंद्रह सौ की सेविंग करता हूँ। या सोनू सोचेगा कि एक काम करता हूँ दो हजार रुपए की एस आई पी ले लेता हूँ, तीस पैंतीस चालीस साल में कभी ना कभी तो वो मेरे पचास साठ लाख में कन्वर्ट हो ही जाएगी। तो it's all depends on the Sonu's mind की जो रिसोर्सेज हैं उनका बहुत सारा यूजेस है। अगर एक सिंगल यूज होता, एक फिक्स यूज होता तो तो प्रॉब्लम ही नहीं आती। अब इतने सारे यूजेस हैं तो कंफ्यूजन होगी कि नहीं होगी? अब आपके भी पापा आपको महीने में पाँच सौ रुपया ही देते होंगे तो दिक समझ सोचते तो होगे ना यार मैं इस बार चश्मा भी खरीद सकता हूँ, मैं कॉपी भी खरीद सकता हूँ, मैं दोस्तों में पार्टी भी कर सकता हूँ। तो ऑल्टरनेटिव यूजेस हैं। अब हम क्या यूज करें, दिस इज द प्रॉब्लम. अब यहाँ पे हमें सोचना पड़ेगा कि हम क्या यूज करें। तो सोनू सोच रहा है यार नहीं यार मस्तीखोरी टाइप बच्चा है ये सोनू, देख रहे नहीं उछल रहा है अभी से ही, ख्याली पुलाव पका रखे हैं, कैप लगा रखे है, सपनों में उछल रहा है। तो सोनू कह रहा है यार मेरे को तो यही करना, अपने को नहीं ऐसा ही भी पैसा ही भी लेने। अब दो हजार रुपए में चौबीस सौ रुपए का खर्चा, वापस से प्रॉब्लम। अब क्या करे? अब सोनू चूज करेगा कि कौन सी वांट ऐसी है जिसको मैं पहले पूरा करूं और जिससे मुझे ज्यादा खुशी मिले, मुझे ज्यादा सेटिस्फैक्शन मिले। तो सोनू बोलेगा यार मूवी, यार मूवी तो देखेंगे, बहुत मस्त मूवी आई हुई है इस टाइम, मूवी तो देखना बनता है, ये तो देखूंगा। और केक काटे बिना क्या केक की खुशी, यार हैप्पी बर्थडे टू यू है तो केक तो कटना जरूरी है। ये दो खर्चे तो सोनू ने कहा कि मैं करूंगा नहीं तो मजा ही नहीं आएगा। सोनू ने कहा एक काम करता हूँ यार, शर्ट भी ले ही लेता हूँ, क्योंकि मैं कहता नहीं हूँ थोड़ा मस्तीखोरी टाइप बच्चा है तो इसको शर्ट भी चाहिए। इसने कहा अरे मैम को कौन सा पता लग रहा है, काटो खर्चा कम करो, मैम को चॉकलेट क्या ही पता लग रहा है बर्थडे है, पार्टी। सोनू ने कहा अरे मूवी दिखा दी ना, पार्टी छोड़ो जाने दो। तो सोनू ने अपनी तीन ख्वाहिशें पूरी कर ली। इन तीन ख्वाहिशों में दो हजार रुपए लग जाएंगे। दीज आर दी ख्वाहिशें जहां पे सोनू को मैक्सिमम लेवल ऑफ खुशी मिल रही है, मैक्सिमम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिल रहा है एज पर दी सोनू। सोनू के लिए तीन चीजें जरूरी हैं, उसने अपने लिमिटेड रिसोर्सेज से अपनी उन सभी इच्छाओं को पूरा कर लिया जिससे उसे मैक्सिमम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलता है। This is the economics. चलो आओ, यही चीज हमने यहाँ लिखी हुई है, तो जो बच्चे बाद में सेल्फ स्टडी करना चाहेंगे तो वो एग्जाम्पल पढ़ सकते हैं, पूरा हमने यहाँ लिखा है। ये जो प्रॉब्लम है ये हर कोई फेस करता है, हम आपको बता चुके हैं। प्रॉब्लम क्या है, this is the problem. Solution क्या है, दिस इज द सॉल्यूशन, कि हमें अपनी मैक्सिमम वांट्स को सेटिस्फाई करना है लिमिटेड रिसोर्सेज से, ताकि हमें मैक्सिमम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिले। जैसे सोनू नहीं की थी 600 की मूवी, 400 का केक, 1000 की शर्ट, ये इसके लिए मैक्सिमम वांट्स थी जिससे इसको मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन मिल रहा था with the help of limited resources. चलो, तो हमने जो पढ़ा उसका यहाँ पे पूरा का पूरा समरी हमने एक आपके लिए दिया है। What is economics? Economics के अंदर आपको प्रॉब्लम्स पता लगते हैं, economics के अंदर आपको प्रॉब्लम्स पता लगते हैं। प्रॉब्लम क्या है? जो हमारे मीन्स हैं, मतलब कि जो हमारे रिसोर्सेज हैं वो कैसे हैं बेटा? मैम रिसोर्सेज लिमिटेड है। एक एग्रीकल्चरिस्ट है, एक फार्मर है, तो उसके पास लैंड लिमिटेड है, पैसे लिमिटेड हैं जिससे वो सीड्स खरीदेगा, इरिगेशन के जो टूल्स होते हैं वो लिमिटेड हैं। अच्छा, साथ ही साथ जो लिमिटेड रिसोर्सेज हैं उसके ऑल्टरनेटिव यूजेस भी हैं। जैसे कि सोनू के पास लिमिटेड रिसोर्सेज में सिर्फ दो ही हजार रुपए थे और उनके भी विभिन्न विभिन्न काम थे। वो चाहता तो एसआईपी ले लेता, मतलब इन्वेस्टमेंट कर लेता, वो चाहता तो बर्थडे मनाता, वो चाहता तो जो मर्जी करता, तो अल्टरनेटिव यूजेस हैं। इसीलिए कहते हैं कि जो रिसोर्सेज हैं वो कैसे हैं बेटा? स्कार्स हैं, अभाव है। स्कार्स मतलब कमी है रिसोर्सेज में, स्कार्सिटी है। अच्छा, अब हमें क्या करना पड़ता है? इन स्कार्स रिसोर्सेज से हमें अपनी अनलिमिटेड वांट्स को पूरा करना पड़ता है। एंड्स मतलब क्या होता है? वांट्स, लिख लो, इच्छाएं। अच्छा, हम कैसे अपनी अनलिमिटेड इच्छाओं को पूरा करेंगे? हम अपनी अनलिमिटेड इच्छाओं में से प्रायोरिटाइज्ड करेंगे कि कौन सी इच्छा सबसे पहले पूरी होना जरूरी है जिससे हमें ज्यादा खुशी मिले। सो, यही मैं आपको पढ़ा रही थी। This is the flow chart, इसको भी माइंड में रखोगे तो काम बनेगा। आइए, इतना समझ आया? अभी छोटी छोटी बातें अभी रुक के कराऊंगी, पहले जितना फ्लो बनाया उतना पढ़ाऊंगी। अच्छा, हमने एक तो economics के बारे में पढ़ लिया, दूसरा हमने business economics के बारे में पढ़ा था, तो आ जाओ। अब business economics क्या था? Business economics मतलब जैसे रिलायंस का एक बिजनेस है, यस मैम, तो रिलायंस के बिजनेस में कुछ दिक्कत आ रही होगी, कुछ डिसीजन मेकिंग करना होगा, तो इस डिसीजन मेकिंग में हम इकोनॉमी को यूज कर लेंगे, economics को यूज कर लेंगे, तो हो गया business economics. अब समझो, देखो यहाँ पे ये सोनू है, सोनू पढ़ लिख के सीए बन गया है। आज ही के क्लास में सोनू पढ़ लिख के सीए बन गया। अब सोनू बोल रहा है यार हम मोमोज तो ऑलरेडी बेचते हैं, हम मोमोज प्लस चटनी, क्योंकि विदाउट विदाउट चटनी मोमोज थोड़ी ना बिकेगा। मैं ऐसे लिखती हूँ मोमोज, फील आपको ज्यादा आएगा, मोमोज एंड चटनी। तो सोनू का जो बिजनेस चल रहा था इसमें ऑलरेडी मोमोज और चटनी बेचा जा रहा था। सोनू ने कहा एक काम करता हूँ, अपना एक बढ़िया सी कोई ड्रिंक बेचता हूँ, मतलब कोल्ड ड्रिंक, सॉफ्ट ड्रिंक। तो सोनू ने कहा एक ना ड्रिंक ड्रिंक बेचता हूँ लेमन फ्लेवर्ड में। ये सोनू सोच रहा है। अब देखो कोई भी बिजनेस आप करोगे तो आंख बंद करके तो शुरू नहीं कर दोगे। आंख बंद करके अगर शुरू करोगे तो आपको भी पता है कि आंख बंद करके वो बंद भी हो जाएगा और आपको लाखों करोड़ों का चूना भी लग सकता है। तो आंख बंद करके कोई डिसीजन नहीं लिया जा सकता। यहाँ तक कि आप ca foundation कर रहे हो तो काफी सारे बच्चों ने आंख बंद करके डिसीजन नहीं लिया होगा, काफी सारों ने लिया भी होगा। <laughs> तो बेसिकली डिसीजन लेते टाइम बहुत अवेयर रहना चाहिए, क्योंकि वही डिसीजन है बेटा जो आपके एंड रिजल्ट को तय करता है। यहाँ पे तो सोनू सोच रहा है कि एक काम करता हूँ यार, लेमन सोडा भी बेचूंगा। अब ना ये बोल रहा है यार मोमोज तो बेच ही रहा है, अपना बढ़िया चल रहा है, एकदम तूफानी मोमोज चल रहा है, एकदम कंपनी हिट हो रही है, अब ना लेमन सोडा भी शुरू कर दो। ये सब इसकी ओर घूर रहे हैं, नहीं भाई बिजनेस लॉस में जा सकता है, बहुत सारे कॉम्पिटिटर हैं, जगह जगह ठेले खड़े रहते हैं, हमारा लेमन सोडा कौन खरीदेगा। तो बेसिकली यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है कि नहीं, problem of decision making, problem of decision making. और इसी डिसीजन मेकिंग को करने के लिए अब हम कौन से सब्जेक्ट की हेल्प लेंगे, economics की। चलिए, तो इसे कहते हैं business economics. आइए पढ़ लेते हैं। सो business economics क्या है, देख लो, ये रहा। तो हमेशा जो एक मैनेजमेंट होता है वो एक प्रॉब्लम फेस करता है डिसीजन मेकिंग की। डिसीजंस के ऊपर ही एक पर्सन का सर्वाइवल डिपेंड होता है। जैसा अभी अभी मैंने आपको भी बताया कि सोच समझ के डिसीजन लिया है तो डेफिनेटली आप पास करोगे बहुत अच्छे मार्क्स से। अच्छा, डिसीजन मेकिंग क्या होता है, डिसीजन हम कैसे लेंगे, डिसीजन अब क्या लेगा अपना सोनू कि यार मैं लेमन सोडा बेचूं कि नहीं बेचूं, तो कहाँ पे बेचूं, कितने रुपए में सेल करूं, जो लेमन सोडा बनेगा उसका लेमन कहाँ से आएगा, उसका मार्केट प्राइस कितना रखूं, फैक्टर कॉस्ट कितनी रखूं। क्यों ये सारे डिसीजंस लिए जा रहे हैं? ताकि बिजनेस ढंग से सक्सेसफुली सरवाइव किया जा सके और अपने लिमिटेड रिसोर्सेज से मैक्सिमम फायदा उठाया जा सके, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन किया जा सके। प्रेम से बोलो वाह वाह, क्लियर सबको?
यस मैम, तो डिसीजन मेकिंग क्या होता है ma'am? Selection of appropriate alternative use of the resources, जिससे हमें बहुत बढ़िया एफिशिएंटली फायदा मिले। आइए कुछ एग्जाम्पल्स, ये मैं सारे एग्जाम्पल्स आपको बता चुकी हूँ कि डिसीजन मेकिंग के एग्जाम्पल्स क्या होते हैं। ये अब आपका होमवर्क है, आप इसे पढ़ोगे वन बाय वन कि कहाँ पे बिजनेस करें, क्या बेचें, कैसे बनाएं, कहाँ से रॉ मटेरियल लाएं, कितना प्राइस रखें, रिस्क को कैसे मिटिगेट करें, मिटिगेट मतलब मीट आउट करें। तो बिजनेस इकोनॉमिक की डेफिनेशन क्या है? वही simple, use of economic analysis, मतलब अपने सब्जेक्ट को, अपने ज्ञान के भंडार को बिजनेस के डिसीजन में यूज करो और जो आपके रिसोर्सेज हैं उनको बेहतरीन तरीके से यूटिलाइज करो और बढ़िया प्रॉफिट कमाओ, बढ़िया लेवल का सेटिस्फैक्शन अचीव करो, इसी को बोलते हैं business economics. अब ये जो डेफिनेशन है मैं कतई नहीं बोलती कि आप पढ़ो, बस इतनी बात याद रखना कि क्योंकि आपका पेपर सब्जेक्टिव नहीं है तो याद नहीं करना है। ये याद रखना कि जोएल डीन नाम के एक अर्थशास्त्री, एक इकोनॉमिस्ट हैं, जिन्होंने एक डेफिनेशन दी है लंबी चौड़ी सी, और इन्होंने कहा कि business economics के अंदर हम डिसीजन मेकिंग करते हैं by using the varieties of tools, जैसे capital budgeting, break even, quantitative techniques, cost analysis. बस ये चार कीवर्ड रखना। इन्होंने business economics को खोल दिया है थोड़ा सा, बाकी ये सब अभी हम धीरे धीरे पढ़ेंगे, आपको क्लियर हो जाएगा। अच्छा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं कुछ business economics के बारे में। Business economics को मैनेजरियल economics भी कहते हैं क्योंकि यहाँ पे मैनेजमेंट के द्वारा डिसीजंस लिए जाते हैं। Business economics हमेशा इकोनॉमी थ्योरी को बिजनेस प्रैक्टिस के साथ इंटीग्रेट करती है। मैंने यही तो बताया था कि economics is a subject जहां पे सब कुछ थ्योरी में लिखा हुआ है। अब आपको अपने बिजनेस में बिजनेस को सक्सेसफुल बनाना है, मतलब बिजनेस प्रैक्टिस, मतलब एक सक्सेसफुल बिजनेस चाहिए, तो इन दोनों के बीच में आपको क्या करना पड़ेगा? Decision making. और डिसीजन मेकिंग का मतलब क्या होता है बेटा? Business economics. Business economics is just about the decision making. Business economics के अंदर आप बिजनेस के लिए डिसीजंस लेते हो। अच्छा, आगे देखो अब क्या होता है कि जो हमारी economics है, जो हमारा सब्जेक्ट है, इसमें हम ढेर सारी थ्योरीज पढ़ते हैं। जैसे कि मैं आपको पढ़ाऊंगी demand chapter, supply chapter, production chapter, market chapter, business cycle chapter. ये सारे के सारे जो चैप्टर्स हैं इनको हम क्या बोलेंगे बेटा? टूल्स। इन्हीं चैप्टर्स से हम सॉल्यूशन निकालते हैं कि किस तरह से हम एक बिजनेस को सक्सेसफुल बनाएं। तो बिजनेस economics के जो चैप्टर्स हैं, जो टूल्स हैं, जो टूल्स हैं, इन सब के थ्रू हम अपने बिजनेस को सक्सेसफुल बनाते हैं। इसीलिए बोला जाता है कि business economics applies these tools, मतलब these chapter in the process of decision making of the business. जैसे अब सोनू मोमोज बना रहा है, मोमोज के साथ लेमन सोडा बनाना चाहता है, तो वो टूल्स सोचेगा, वो सोचेगा यार डिमांड होगी कि नहीं होगी, डिमांड होगी तो मैं कितनी सप्लाई करूं, मैं कितना प्रोडक्शन करूं, मेरे प्रोडक्ट की कॉस्ट क्या होनी चाहिए, मुझे कौन सी मार्केट में सामान को बेचना चाहिए। यही तो सारे चैप्टर हैं जो आपको पढ़ने हैं। तो यही चैप्टर से आपको अपने बिजनेस के आंसर्स मिलना शुरू हो जाते हैं। Business economics fill the gap between economy theory and the business practice. तो वही है पूरा business economics बेटा NGOs and non profit organisation के लिए भी यूजफुल होता है। ये जरूर याद रखना, ये एमसीक्यू में पूछा जाता है कि जो business economics है सिर्फ प्रॉफिटेबल बिजनेस के लिए ही नहीं, बल्कि जो नॉन प्रॉफिटेबल बिजनेसेस होते हैं उनके अंदर भी यूजफुल होता है। Is it clear to everyone? प्रेम से बोल दो एक बार, वाह वाह। आइए अब आगे बढ़ जाते हैं दूसरे टॉपिक की ओर। दूसरा टॉपिक है हमारा कि जो economics है, this is most important है बेटा। एक दो एमसीक्यू आपको यहां से जरूर दिखेगा, एक तो दिखता ही दिखता है कि जो हमारी इकोनॉमी है ना, ये दो लेवल पे होती है, माइक्रो पे भी और मैक्रो पे भी। माइक्रो का मतलब क्या होता है और मैक्रो, मैं यहाँ पे दो पॉइंट बनाऊंगी, आप मुझे बताओ कौन सा आपको मैक्रो लग रहा है, कौन सा आपको माइक्रो, ए और बी में। मैम ये हमें माइक्रो लगा और ये हमें मैक्रो लगा, मतलब जो चीज छोटी है उसे हम माइक्रो बोलते हैं और जो चीज बड़ी है उसको हम मैक्रो बोलते हैं। यस, माइक्रो में और मैक्रो में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, अभी समझेंगे। लेकिन आप ये याद रखो कि जो economics होती है, जो हम economics पढ़ रहे हैं, वो दो लेवल पे पढ़ी जाती है, माइक्रो लेवल पे भी और मैक्रो लेवल पे भी। माइक्रो लेवल पे मतलब छोटे लेवल पे भी, मैक्रो लेवल मतलब बड़े लेवल पे भी। मैम ऐसे कैसे? देखो, अगर मैं आपसे बोलूं कि इंडिविजुअल लेवल पे मुझे बताओ, इंडिविजुअल लेवल पे अगर मैं आपसे बात करूं, that means I am talking about the micro. अगर मैं आपसे कहूं कि पूरे के पूरे country as a whole level पे बात करो, पूरे world as a whole level पे बात करो, that means I am talking about the macro. आइए सबसे पहले पढ़ेंगे माइक्रो। माइक्रो का मतलब क्या होता है? माइक्रो में सबसे ज्यादा जो कीवर्ड है वो याद रखना कि माइक्रो के अंदर हम इंडिविजुअल लेवल पे स्टडी करते हैं, स्मॉल नंबर ऑफ ग्रुप पे हम स्टडी कर रहे होते हैं, फर्म्स पे हम इंडस्ट्री कर रहे होते हैं, पर्टिकुलर इंडस्ट्री पे हम स्टडी करते हैं, पर्टिकुलर इंडस्ट्री पे। मतलब कि यहाँ पे हम कभी भी कंट्री एज अ होल की बात नहीं करेंगे। जैसे कि हम यहाँ पे बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ रिलायंस कंपनी की, टाटा कंपनी की, अब बात समझ रहे हो, एक इंसान की, एसबीआई बैंक की बात कर लेंगे, आईसीआई बैंक की बात कर लेंगे, रामू ढाबे वाले की बात कर लेंगे, सोनू मोमोज वाले की बात कर लेंगे। जब मैं स्मॉल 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 लेवल पे बात करूँ, छोटे लेवल पे बात करूँ, एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री लेवल पे बात करूँ, एक कंपनी लेवल पे बात करूँ, तो I I am talking about the micro. Micro level पे भी हम डिसीजन मेकिंग करते हैं। अब जैसे कि सोनू मोमोज वाले के लिए बात करो, अब मान लो सोनू मोमोज बना, मोमोज की कंपनी खोल रहा है, तो सोनू के मोमोज की कंपनी हम एक इंडिविजुअल लेवल पे बात कर रहे हैं, यस। तो इसके एग्जाम्पल याद रखना, यही एग्जाम्पल एग्जाम में रिपीट होते हैं, इससे बाहर कोई भी एग्जाम्पल आपसे नहीं पूछा जाता है, लिख के रख लो। यही एग्जाम्पल्स में से कोई भी एक एग्जाम्पल दिया जाएगा, पूछा जाएगा बताओ ये माइक्रो है मैक्रो। तो मैं आपसे माइक्रो के एग्जाम्पल की लिस्ट डिस्कस कर रही हूँ जो पेपर में पूछी जानी है। आपसे अगर एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट के प्राइसिंग के बारे में डिसीजन लेना है तो क्या बोलोगे, माइक्रो होगा कि मैक्रो? मैम हम इसका आंसर आपको तभी देंगे जब आप एक बार ना हमारे अंदर मैक्रो की बातें भी क्लियर करो। मैंने कहा ठीक है, एग्जाम्पल होल्ड करो, मैक्रो आओ। मैक्रो क्या होता है? मैक्रो में बेटा हम इकोनॉमी एज अ होल की बात कर रहे हैं, कंट्री एज अ होल की बात कर रहे हैं, पूरे के पूरे कंट्री लेवल पे, इकोनॉमी एज अ होल की बात कर रहे हैं, एग्रीगेट लेवल पे बात करें, सारे के सारे कीवर्ड मैं लिख रही हूँ। एग्रीगेट लेवल पे अगर हम बात करें देन आई विल से कि I am talking about the macro economy. अब हमारे भारत में कितने लोग रोजगार हैं, मैक्रो। भारत के अंदर टोटल सेविंग कितनी हुई, मैक्रो। भारत के अंदर टोटल आउटपुट कितना हुआ, मैक्रो। भारत के अंदर इन्फ्लेशन रेट क्या चल रहा है, मतलब महंगाई कितनी चल रही है, मैक्रो। भारत की जीडीपी रेट क्या चल रहा है, मैक्रो। तो ये सारी अगर मैं बात कर रही हूँ कंट्री एज अ होल पे, that means I am talking about the macro. और लेकिन जब मैं यही आपसे बात करूं स्मॉल लेवल पे कि बताओ आपकी कंपनी के प्रोडक्ट का नाम क्या है, आप अपनी कंपनी को कहाँ पे खोलोगे, आपके प्रोडक्ट की प्राइसिंग कितनी होगी, तो ये क्या है बेटा, माइक्रो। अब मो-, आ, सोनू मोमोज वाले को मोमोज बनाना है तो उसका प्राइस बेटा मोदी जी थोड़ी ना डिसाइड करेंगे, मोदी जी को क्या लेना देना। तो माइक्रो मतलब जहां पे इंडिविजुअल लेवल पे चर्चा हो रही हो, मैक्रो मतलब जहां पे वर्ल्ड लेवल पे चर्चा हो रही हो, कंट्री लेवल पे चर्चा हो रही हो, बड़े लेवल पे चर्चा हो रही हो। जैसे यहां पे देखो माइक्रो के एग्जाम्पल्स, प्रोडक्ट की प्राइसिंग डिसाइड करनी है। मो-, सोनू बोल रहा है मैं तीस रुपए प्लेट बेचूं कि मैं बीस रुपए प्लेट बेचूं, तीस बेचूं कि बीस बेचूं, तीस बेचूं कि बीस बेचूं। कौन डिसीजन लेगा, मोदी की सोनू? सोनू। तो माइक्रो कंज्यूमर बिहेवियर, अब सोनू सोचेगा ना कि मेरा ग्राहक तीखे मोमोज खाएगा कि फीके मोमोज खाएगा, कंज्यूमर का नेचर कैसा है, वो मोमोज के साथ पीनट्स वाली चटनी लेगा कि सिंपल चटनी लेगा कि मिर्ची वाली लेगा कि कौन सी लेगा। तो सोनू सोचेगा कि मोदी जी। सोनू। फैक्टर प्राइस, अब फैक्टर प्राइसिंग मतलब सोनू ने चार पांच लड़के रखे हुए हैं जो कि मोमोज दिन भर में बनाते हैं, उनका खर्चा कितना हो, भाई मोदी सोचेंगे कि सोनू सोचेंगे? Sonu. The economic condition of section of the people, मतलब कैसे लोगों को हम टारगेट कर रहे हैं, हम बच्चों को टारगेट कर रहे हैं, यंगर्स को टारगेट कर रहे हैं, गरीबों को कर रहे हैं, अमीरों को कर रहे हैं, किसको टारगेट कर रहे हैं। तो ये दुकान वाला सोचेगा, कंपनी वाला सोचेगा, इंडिविजुअल लेवल पे सोचेगा, इससे मोदी जी को क्या मतलब। Behaviour of the firm, location of the industry, मेरी फर्म का नेचर क्या है, मैं कहाँ पे अपना, अ, मोमोज वाला दुकान लगाऊं, स्टूडेंट एरिया में लगाऊं कि प्रोफेशनल एरिया में लगाऊं कि जहाँ पे दादी दादू टाइप के लोग रहते हैं वहां लगाऊं, तो कौन सोचेगा? सोनू सोचेगा, मोदी जी? सोनू। तो माइक्रो। अच्छा, मैक्रो के एग्जाम्पल्स देख लो, आप बहुत आराम से पहचान लोगे। नेशनल इनकम, नेशनल आउटपुट, देश की इनकम, देश का आउटपुट, देश के बारे में बात हो रही है बेटा, macro. General price level, interest rate, general price level, Modi ji बोलते हैं कि किसी भी, मान लो कोई खाने पीने का गे, मतलब जैसे गेहूं है, अब मोदी जी तो फिक्स कर देते हैं, मोदी या फिर कोई स्टेट गवर्नमेंट फिक्स कर देती है कि राशन में जो रेशन की शॉप पे जो गेहूं बिकता है वो पांच रुपए किलो से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो जनरल प्राइस लेवल जो सबके लिए एक मैक्सिमम और मिनिमम लिमिट लगाई गई हो सबके लिए, उसको बेटा मैक्रो में रखेंगे। अगर यहाँ पे यही प्रोडक्ट प्राइस होता, product price, product price, product price, momos के पर प्लेट का रेट, तो ये माइक्रो होता। जनरल प्राइस कहाँ जाएगा? मैक्रो में। इंटरेस्ट रेट आरबीआई डिसाइड करती है पूरे कंट्री लेवल पे कि कोई भी बैंक इससे ज्यादा चार्ज नहीं कर सकती। Balance of trade, balance of payment, ये सब मैं आपको पढ़ाऊंगी बेटा, ये अपने सिलेबस का हिस्सा है। Balance of trade, balance of payment basically export import से लिंक होता है। अपने भारत से कितना एक्सपोर्ट हुआ, अपने भारत में कितना इंपोर्ट हुआ, तो ये भी कंट्री लेवल पे ही चर्चा चल रही है। External value of currency, one, uh, one dollar में कितना रुपया है, ये गिरा कि बढ़ा, ये सब कंट्री लेवल पे चर्चा चलेगी। Overall level of saving investment, total कितना सेविंग कितना इन्वेस्टमेंट है, भारत में कितना रोजगार चल रहा है, ग्रोथ रेट क्या है, मतलब जीडीपी कितना चल रहा है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट कितनी हुई है, knowledge regarding condition, inflation rate, interest rate. तो ये सारी की सारी चीजें हम कंट्री एज अ होल पे देख रहे हैं। So these all are the eight examples here. And Uh, 6 example here, total 14 examples you have. इन्हीं 14 में से एक या दो एग्जाम्पल्स आपसे पूछे जाएंगे एंड आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा which one is macro and which one is micro. So got it? Yes. आओ अब कुछ क्वेश्चंस मैं आपके साथ लेना चाहती हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी हैं, ये भी याद रखना। इस पे भी बेटा एमसीक्यू बनता है, तो मैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो लिखती हूँ आपके दिमाग में रहना चाहिए। याद रखना कि जो economics वर्ड है ये ग्रीक वर्ड से बना है, जिसको ग्रीक में ओइकोनोमिया बोला जाता है, और ओइकोनोमिया का मीन्स होता है हाउस होल्ड। अच्छा, दूसरी बात जो याद रखनी है कि नाइनटीन्थ सेंचुरी तक economics को हम पॉलिटिकल इकोनॉमी बोलते थे। तीसरी बात कि एडम स्मिथ हैं बेटा, बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट हैं, ये आपके कोई फ्रेंड नहीं है बेटा, ये इकोनॉमिस्ट हैं, उनको इज्जत दो, बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट एडम स्मिथ। इन्होंने एक बुक पब्लिश की थी, इस बुक का आपको नाम याद रखना है, an inquiry into the nature and causes of the wealth of nation. इस बुक को द वेल्थ ऑफ नेशन भी बोला जाता है शॉर्टकट में। तो जनरली हम लोगों ने देखा है पीवाई क्यूज में यही वर्ड ये लोग यूज करते हैं, बट समटाइम ये भी होता है, तो दोनों नेम आपको पता होने चाहिए। ये एक बुक है, इसको पब्लिश किसने किया है? एडम स्मिथ जी ने पब्लिश किया है। तीसरी बात जो याद रखनी है, पूछी जाती है, वो ये है कि स्कैरसिटी की जो डेफिनेशंस हैं उसको किसने डिफाइन किया है, तो रॉबिन्स ने डिफाइन किया। इनका पूरा नेम है लियोनिन रॉबिन्स, लियोनिन रॉबिन्स, आपको ये नेम याद रखना है, तीन वर्ड हैं। चलो आ जाइए, क्वेश्चंस हैं, हर एक बच्चा कमेंट बॉक्स में बढ़िया आंसर देगा जो उस बच्चे के हिसाब से सही है। बढ़िया मतलब ये नहीं कि देख के दे दिया, जो आपके हिसाब से सही है। इससे मुझे पता चलेगा कि आपका लेवल कितना अचीव हुआ आज। तो क्वेश्चंस को पढ़ना सीखो मेरी तरह, क्वेश्चन को हमेशा बहुत प्यार से, बहुत आराम से पढ़ना चाहिए। Economist regard decision making as important because, economist decision making को इंपॉर्टेंट बोलते हैं, क्यों? The resources required to satisfy our unlimited wants, our needs are finite और scarce. Next देखो, पहला तो इन्होंने एकदम सही बात बोली, इन्होंने कहा कि डिसीजन मेकिंग इसलिए करनी होती है कि जो रिसोर्सेज हैं वो स्कार्स हैं और जो हमारी वांट्स हैं अनलिमिटेड है। अब हमें डिसीजन तो लेना ही पड़ेगा ना। अब सोनू को भी तो डिसीजन लेना ही पड़ा था कि यार 2000 रुपये 2400 रुपया कैसे खर्च करते हो। अब it is crucial to understand how we can best allocate our scarce resources to satisfy society's unlimited wants and need. अब हमें एक डिसीजन लेना होता है कि हम किस तरह से अपने लिमिटेड रिसोर्सेज से अपनी अनलिमिटेड वांट्स को पूरा करें, क्योंकि हमारे रिसोर्सेज के ऑल्टरनेटिव यूजेस होते हैं। ये तीनों ही कथन एकदम क्या है बताओ मैम? सत्य हैं। तो all of the above is correct. इन्हीं तीनों की वजह से हमें डिसीजन मेकिंग करनी पड़ती है क्योंकि रिसोर्सेज लिमिटेड है, ऑल्टरनेटिव यूजेस है। Now we have to decide कि हमें कौन सी वांट को पूरा करना चाहिए जिससे हमें मैक्सिमम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन, business economics क्या है? Abstract and applies the tools of micro economics. Ma'am ये तो हमने कहीं नहीं पढ़ा। Involve practical application of economic theory in business decision making. Yes ma'am, ये तो हमने पढ़ा था कि जो भी हमारे आ, हम जो इकोनॉमिक थ्योरी है उसको डिसीजन मेकिंग में यूज करते हैं। इनकॉर्पोरेट टूल्स, टूल्स मतलब जितने भी हमारे चैप्टर्स हैं उन सबको भी हम यूज करते हैं as a multi discipline. Yes बिल्कुल, डिमांड का चैप्टर लोगों की डिमांड को पता करने के लिए यूज होता है, प्रोडक्शन का चैप्टर हमें क्या प्रोड्यूस करना चाहिए, सारे चैप्टर हम पढ़ेंगे। सप्लाई का चैप्टर कैसे हम सप्लाई करें, कॉस्ट का चैप्टर कैसे हम प्रोडक्ट की कॉस्ट डिसाइड करें। तो ये सारे टूल्स को यूज करके ही ढेर सारे टूल्स हैं, तो मल्टीपल डिसिप्लिन्स आपके सामने अवेलेबल हैं, मल्टीपल चीजें आप कर रहे हो, मल्टीपल डिसीजंस आप ले रहे हो, तो business economics का हिस्सा है। तो दोनों ही सही हैं, then correct one is D. आइए next question, in economics we use the term scarcity to means. Economy के अंदर स्कारसिटी का क्या मतलब है? मैंने आपको बताया था स्कारसिटी मतलब रिलेटिव और एब्सोल्यूट। मैम रिलेटिवली स्कारसिटी, तो वर्ड कहाँ है देखो, एब्सोल्यूट हो नहीं सकता, तो रिलेटिवली स्कारसिटी का मतलब होता है scarcity in relation to want of the society. यही मैंने आपको बोला था, तो आंख बंद करके लगा दो, सही है। अब बिजनेस फेल हो गया है तब स्कैरसिटी है, बला वाला फालतू की खिचड़ी पका रखी है, सिंपल स्टेटमेंट है ये तो। Next, what implications does resources scarcity have for the satisfaction of want? बताओ, ये कह रहे हैं कि what implications does resources scarcity have for satisfaction of want. इनमें से कौन सी बात ऐसी है जिसकी वजह से आपको लगता है कि जो रिसोर्सेज हैं वो स्कार्स हैं? क्योंकि हम अपनी सभी वांट्स को पूरा नहीं कर सकते, इसीलिए हम बोलते हैं कि जो हमारे रिसोर्सेज हैं वो स्कार्स हैं। We can't satisfy all the wants, so this one is correct hundred percent. लेकिन याद रखना हमेशा सारे ऑप्शंस पढ़ लो जब तक कि आपको एकदम ना पता हो या डिट्टो क्वेश्चन है, पेपर में लगा सकते हो, पेपर में टाइम वेस्ट मत करना। बट अभी दिस इज द बिगिनिंग, शुरुआत में तो हमें सब कुछ पढ़ना है। गलत ऑप्शन पे भी ध्यान दो कि वो गलत क्यों है।
B, we will never be faced with the need to make choice, कि हमें कभी चॉइस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ऐसा थोड़ी है, चॉइस तो हमेशा करनी पड़ती है, रिसोर्सेज लिमिटेड है, ये तो एकदम गलत है। We must develop ways to decrease our individual wants. ये कह रहे हैं यार हमेशा ना ऐसा वे डेवलप करो जिससे आपकी वांट्स कम हो जाए। ऐसे थोड़ी ना होता है। हम, हमें तो बल्कि ये सोचना चाहिए ना कि हम अपने रिसोर्सेज को कैसे बढ़ाएं। मैं पढ़ाऊंगी अभी आपको। नी-, जो आपकी मॉडर्न इकोनॉमिक थियोरी है, नियो क्लासिकल थियोरी जिसे बोलते हैं, वो कहती है कि कभी भी अपनी इच्छाएं मत दबाओ, हमेशा ये सोचो कि आपके, आपके जो बढ़े हुए खर्चे हैं उसको कैसे पूरा करोगे, मतलब अपने रिसोर्सेज बढ़ाओ। जैसे कि अगर मैं कंपेयर करूं, पहले मम्मा पापा की जो जनरेशन होती है, मतलब आज के टाइम में भी मेरे भी मम्मा पापा हैं, so they all are focus की जो हमारा बच्चा है वो सेव करे, पैसा सेव करे, पैसा सेव करे, ज़्यादा खर्चा ना करे। हम कितना भी कमा लें, अगर हम कुछ खर्च करें तो अपने पेरेंट्स हमेशा क्या कंसर्न होगा उनका कि कुछ सेव कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। और अपन जो अपनी आज की जनरेशन है उनका क्या फोकस होता है, यार इच्छाएं बढ़ रही हैं, बढ़ने दो, ठीक है, यहाँ से नहीं तो कहीं और से, चार जगह काम करो, दस जगह काम करो, यार काम करने के रिसोर्सेज बढ़ाओ ना। तो हमारी जो मॉडर्न जो जनरेशन है वो हमेशा रिसोर्सेज बढ़ाना चाहती है, और जो ओल्ड जनरेशन थी वो हमेशा क्या चाहती थी, यार इच्छाएं घटाओ। सो यहाँ यही लिखा है क्या हमें हमेशा अपनी इच्छाएं घटानी चाहिए? नहीं, मॉडर्न थियोरी बोलती है कि रिसोर्सेज को इंक्रीज करो। So this statement is not true. The discovery of new natural resources is necessary to increase our ability to satisfy the wants. अब ये बोल रहे हैं कि जो न्यू मटेरियल है उनको खोजो ताकि आप अपनी वांट्स को सेटिस्फाई करो। अगर हम वो खोज ले गए और हमने सेटिस्फाई कर ही लिया तो फिर स्कार्सिटी नहीं रह जाएगी। क्वेश्चन क्या है, what implications does resource scarce? क्यों रिसोर्सेज स्कार्स हैं? Because we can't fulfil our all the demands, all the wants, hence we can say कि resources are scarce. So this one is correct. Next, in every economic system scarcity imposes limitation on. अब जो स्कैर्सिटी है, जो रिसोर्सेज की दुर्लभता है, जो रिसोर्सेज की कमी है, क्या वो सिर्फ आप फेस कर रहे हो, हम फेस कर रहे हैं, या सब फेस कर रहे हैं? मैम सब फेस कर रहे हैं। Household, business, firm, government and nation as a whole सब फेस कर रहे हैं। This one is correct. Next, macro economics is also called dash. Macro economics को हम एग्रीगेट थियोरी भी बोलते हैं, अभी अभी बताया था। Which of the following does not suggest a macro approach for India? Basically आपको कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं एंड आपको बताना है कि इनमें से कौन सा मैक्रो नहीं है? कोई एक है बेटा जो मैक्रो नहीं है, तो तीन तो मैक्रो होंगे। आओ चलो, जीएनपी मतलब ग्रोथ रेट आइडेंटिफाई करनी है, तो ग्रोथ कौन सा फैक्टर होता है? माइक्रो के मैक्रो किसका एग्जांपल है? मैक्रो का। Finding the causes of failure of ABC industry, कोई पर्टिकुलर इंडस्ट्री बेटा फेल हो गई, सोनू मोमोज वाले का धंधा फ्लॉप हो गया, तो ये कौन सा हुआ मैम? माइक्रो। तो दिस इज करेक्ट आंसर। बा, बाकी के भी पढ़ लेते हैं। Identifying the causes of inflation, India में कितनी महंगाई का रेट चल रहा है, तो क्या हुआ? Macro. Analysis the cause of failure of industry in providing the large scale of employment, मतलब कि लार्ज स्केल ऑफ एम्प्लॉयमेंट की बात चल रही है, ओवरऑल एम्प्लॉयमेंट की बात चल रही है, ओवरऑल एम्प्लॉयमेंट मतलब कंट्री एज अ होल की बात चल रही है, तो ये भी क्या हो गया? मैक्रो। तो कौन मैक्रो नहीं है? B is not macro. Consider the following and decide which if any economy is without scarcity. आपसे पूछा गया कि बताओ कौन सी इकोनॉमी ऐसी है जिसमें कभी दुर्लभता ही नहीं होगी, जिसमें कभी रिसोर्सेज ही नहीं की कमी नहीं थी। प्री इंडिपेंडेंट ना ना उस टाइम तो और भी दिक्कतें चल रही थी। अब मिथिकल मतलब एक ऐसी इकोनॉमी जहां पे सब बिलियनर हो जाएं, तो अगर बिलियनर हो जाएंगे तो वो सोचेंगे अरे और पैसा आए और पैसा आए, तो ऐसा नहीं है। Any economy where income is distributed, जहां पे इनकम को इक्वली बांट दो, क्या वहां पे लोगों को रिसोर्सेज की कमी फील नहीं होगी? अभी हम सबको सवा सौ करोड़ लोगों को इक्वल इक्वल पैसा बांट दें, मान लो आपके हिस्से पच्चीस करोड़ रुपया आ गया, क्या आपको कमी नहीं फील होगी? पच्चीस करोड़ जैसे खर्चे सोचोगे तो खर्चे फिर पचास करोड़ के निकल के आएंगे, तो फिर से कमी। इसका मतलब कोई भी बात सही नहीं है, कोई भी इकोनॉमी ऐसी हो ही नहीं सकती जहां पे स्कार्सिटी ना हो। Which of the following is not a subject matter of micro economics? अब वापस एग्जाम्पल दे दिया, पूछा गया बताओ इनमें से कौन सा माइक्रो नहीं है, कौन सा माइक्रो नहीं है, मतलब बाकी तीन तो माइक्रो हैं, एक माइक्रो नहीं है। प्राइस ऑफ मैंगोज, एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट के बारे में चर्चा हो रही है, सो मोमोज की प्लेट, आम का भाव क्या हुआ ma'am? Micro. The cost of producing a fire truck for the fire department of Delhi, particular department की चर्चा हो रही है, यस मैम, क्या हुआ? Micro. The quantity of mango produce for the mangoes market, particular mangoes की बात हो रही है, क्या हुआ ma'am? Micro. National economy's annual growth rate, annual growth rate, वाह वाह वाह, ये क्या हुआ? मैक्रो। तो मैं बोल तो रही हूँ वही एग्जाम्पल आने हैं जो चौदह एग्जाम्पल्स हैं, तो this one is not micro. Next question, the branch of economic theory that deals with the problem of allocation of resources, बताओ।
एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज। अब सोनू सोचेगा ना कि उसको कितना रुपया मोमोज बनाने पे लगाना है, कितना रुपया उसको लेमन सोडा बनाने पे लगाना है, कितना रुपया उसको मोमोज की चटनी बनाने पे लगाना है। तो ये सोनू सोचेगा कि मोदी जी सोचेंगे कंट्री एज अ होल पे? मैम सोनू सोचेगा। तो ये कौन सी प्रॉब्लम हुई? Micro economy. Scarcity definition of economy अभी अभी बताया था, इंपॉर्टेंट किसने दी थी? रॉबिन्सन, लियोनिन रॉबिन्स ने। Macro economics is the study of, बताओ मैक्रो इकोनॉमी में हम किस चीज की स्टडी करते हैं? ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ स्कार्सिटी ना जी ना, the national economy and the global economy as a whole. Yes ma'am, economy as a whole की स्टडी करते हैं, बड़े बिजनेस के बारे में चर्चा थोड़ी ना करते हैं। द डिसीजन ऑफ इंडिविजुअल ना, ये सब तो माइक्रो में चला गया मैम, और ये तो माइक्रो मैक्रो से बाहर ही है। तो correct answer is what? B. चलो जी, इसी के साथ अपनी आज की क्लास होती है समाप्त। तो याद रखना बेटा, आज की क्लास बिट लेंदी थी क्योंकि स्टार्टिंग की क्लास में आपको गाइड करना बहुत ज़रूरी होता है, और शुरू की तीन चार क्लासेस बहुत धीमे ही चलेंगी अपनी, क्योंकि वहाँ पे आपका एक बेस बन रहा है। अगर कहते हैं ना नींव अगर हिली हिल जाए, फाउंडेशन ही खराब हो, तो बिल्डिंग क्या घंटा बनेगी उसके ऊपर। तो जो शुरू की क्लासेस हैं उसमें जो टर्म्स यूज होते हैं ऑलमोस्ट मैं सारे टर्म्स वहीं पे बता देती हूँ, जैसे कि रिसोर्सेज को क्या-क्या बोला जाएगा, वांट्स को। तो आगे भी अगर कोई वर्ड आएगा तो मैं अभी ही आपके माइंड में डालने की कोशिश करती हूँ, ताकि आपको जब मैं बाद में पढ़ाऊँ तो दिक्कत ना आए। तो शुरुआत में टाइम लगता है, और जो हमने आज पढ़ाया है आपको पढ़ के आना है। आज हमने क्या पढ़ाया, इकोनॉमी किसे कहते हैं, economics किसे कहते हैं, business economics किसे कहते हैं। तो इन तीनों में सभी बच्चे को डिफरेंस बता के कमेंट बॉक्स में जाना है। फिर हमने पढ़ा माइक्रो मैक्रो किसे कहते हैं। अब मुझे बताओ सब बच्चे जल्दी जल्दी कमेंट में, माइक्रो हो गई कि मैक्रो। अगर मैं इंडिविजुअल लेवल पे डिस्कस कर रही हूँ माइक्रो, अगर मैं एग्रीगेट लेवल पे चर्चा कर रही हूँ तो जल्दी बताओ कमेंट में मैक्रो। अगर मैं स्मॉल नंबर ऑफ ग्रुप की बात करूं तो क्या कहेंगे, माइक्रो। अगर मैं कंट्री एज अ होल की बात करूं तो क्या करेंगे, मैक्रो। आप मुझे बताओ प्रोडक्ट की प्राइसिंग किधर जाएगा, माइक्रो। जनरल प्राइस लेवल किधर जाएगा, मैक्रो। टोटल सेविंग किधर जाएगा, मैक्रो। ग्रोथ रेट किधर जाएगा, मैक्रो। ओवरऑल एम्प्लॉयमेंट किधर जाएगा, macro. Location of the industry micro. Consumer behaviour micro. Particular section of the people की स्टडी करना micro. So these all are the examples जो आपको पढ़ने हैं, और आपको जो आज पढ़ाया, जितने क्वेश्चंस आज कराए सारे क्वेश्चंस आप घर पे करोगे जाके। इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी मत पढ़ना। सिर्फ जो आज पढ़ाया उसको रिवीजन करना है, और जो क्वेश्चंस आज कराए हैं बस उनको अपने हाथों से एक बार देखना है। और मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, God bless you all. अपना बढ़िया तरीके से ख्याल रखना।